नमस्कार दोस्तों स्वागता आपका अमारे यूटूब चैनल फोकस्वावर पे तो आज हम लेकर आए हैं क्लास नमबर फाइब जीके की जो सरीश शुरू करी हैं उसमें हम बी आरो, एससबी, आई टी बी पी, सी आर पी अप और एससी, रेलवे के अलावा इसरो, DMRC, DRDO में जो जीके के क्वेशन पूछे जाते हैं तो उस लेवल के क्वेशन को हम डिसकस करेंगे तो पार्ट नमबर फिप्ता है, इससे पहले हम चार क्लासे अप्लोड कर चुके हैं, अगर आपने वो नहीं देखिए, तो जरूर चकाउट करें तो पहला प्रशन है, Who is the considered the father of Indian space? तो भारत के अंतरिक्ष विज्ञान के space program के father किसे माना जाता है तो डॉक्टर विक्रम सारावाई जी को माना जाता है, डॉक्टर होमी जे जागिर भामा को माना जाता है, अपी जे अब्दुलकराम को, या फिर सीवी रमन को तो चार उप्शन है, आंसर कर सकते हैं, कमेंट करना चाहें, तो कमेंट कर सकते हैं तो राइट आंसर हो जाएगा इसका, उप्शन नमबर फर्स्ट, विक्रम सारावाई, तो इनके नाम पे space station भी रखा गया है, इस रोके दारा विक्रम सारावाई space station, तो इसलिए रखा गया, इनको father of Indian space program कहा जाता है next question है, which Indian city is famous for annual कुम मेला, a major Hindu pilgrimage तो जो वार्सिकी जो कुम मेला होता है, वो भारत की कौन सी city में लगता है तो वार्सिक तौर पे किस में लगता है, प्रियाग राज में लगता है, वाराण सी में लगता है, हरीद्वार में लगता है या फिर नासिक में लगता है, तो राइट आंसर होगा, जो वार्सिक कुम मेला होगा, वो कहां लगता है, प्रियाग राज में लगता है जिसका पुराना नाम है इलावाद तो option number A इसका right answer हो जाएगा अगला प्रशन है which river is known as the sorrow of Bengal तो Bengal का सोक के नाम से मसूर कौन सी नदी है तो कौन सी नदी को Bengal का सोक कहते है options है दामोदर नदी, ब्रह्म पुतरा नदी गंगा नदी या फिर यमना नदी तो बंगाल के सोक के नाम से कौन सी नदी को जाना जाता है तो right answer होगा इसका option number first दामोदर रिवर दामोदर नदी को जाना जाता है next question है who is the first Indian woman to win an individual Olympic gold medal तो कौन सी एक Olympic में gold medal जीतने वाली भारतिया महिला है फर्स्ट इंडियन वुमेन है PV सिंदु है, Mary Com साइना नहवाल है या फिर करणम मलेस्वरी है तो individual में कौन है तो right answer होजागा PV सिंदु तो PV सिंदु ने क्या किसी भी Olympic event में individual में first gold medal जीता था तो option number है इसका right answer हो जाता है next which Indian state is known as the land of the gold तो कौन से भारत के राज्य को किस भारत के राज्य को देवताओं की भूमी कहा जाता है तो किसको कहा जाता है उत्राखंड को कहते है हिमाचल प्रदेश को कहते है जम्मू कस्मीर को कहते है या फिर राजिस्तान को कहते है तो देवताओं की देवताओं की भूमी किसे कहते हैं Land of the God किसे स्टेट को कहते हैं तो राइट आंसर हो जाएगा उत्राखंड और देव भूमी के नाम से भी उत्राखंड को जाना जाता है नेक्स्ट है तो कौन से स्टेट में महान गणित तक गया स्री निवासन रामा जून का जनम हुआ था उप्सन से तमिल नाडू, केरल, करनाटगा या फिर आंद्रप्रदेश तो राइट आंसर हो जाएगा उप्सन नमबर फर्स्ट तमिल नाडू में इनका जनम हुआ था महान गणित तक गया रामानुजून का तो कौन सा इंडियन इस्टेड है जिसमें कतककली निर्त्या होता है तो किसमें होता है, केरल में होता है उप्सन नमबर फर्स्ट इसका राइट आंसर हो जाएगा अगला प्रश्न है ता इंडियन रूपी सिंबल वस डिजाइड बाइ विच इंडियन आर्किटेक्ट तो कौन से आर्किटेक्ट ने जो इंडियन रूपीस का ये सिंबल है ये आप देख पारे होंगे इस तरीके से सिंबल होता है इंडियन रूपीस का नोट में भी आपने देखा होगा तो यह जो symbol है यह किस ने design करा था, कौन से architect ने design करा था option है, उदय कुमार, Charles Korea, Lee Corby जी या B.B. Dossi तो इन में से किस ने design किया था तो right answer है, उदय कुमार जी ने यह architecture design किया था, यह symbol design किया था रुपय का जो symbol है next, which Indian state is known as the land of five river तो काफी important question है और काफी बार repeat भी हुआ एक्जाम में land of five river, तो पांच नदियों का भूमी किसे कहते हैं तो important question है, options है पंजाब, महराश्टरा, गुजरात या फिर राजिस्तान तो पांच नदियों की भूमी किसे कहा जाता है, पंजाब को कहा जाता है, option number A इसका right answer हो जाएगा next is the famous dance from भरत नाट्यम और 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 जिनेट इन विच इंडेने श्टेट, तो कौन से भारत राज्या में भरत नाट्यम और जिनेट हुआ था, यानि कि ज्यादा तर यूज किया, तमिल नाट्यू, करनाटका, आंदरा प्रदेश या फिर तेलंगाना, तो भरत नाट्यम कहाँ पर और और जिनेट हुआ था, तमिल नाट्यू में हुआ था, option number A इसका right answer है, next है, who is known as the nightingle of India, तो कौन है लट्टा मंगे इसकर right answer हो जाएगा next question है, the agenda caves, a UNESCO World Heritage Site, are located in which Indian state, तो अजनता की जो गुफा है, वो UNESCO की World Heritage Site है, तो भारत के किस राज्या में ये मौजूद है, अजनता की गुफा महराष्टा में, मध्या प्रदेश में, राजिस्तान में या फिर उत्तर प्रदेश में, UNESCO की World Heritage Site भी से गोसित किया गया है, तो कौन से श्टेड में, महराष्टा श्टेड में, option number A इसका right answer हो जाएगा next which Indian freedom fighter is properly known as Netaji, तो कौन से freedom fighter को सतंता सेनानी को Netaji नाम से जाना जाता है, सुवाष्चंद्र बोस को, भगत सिंग को, मात्मा गांदी जी को, या फिर जवालार नेरु को तो किसको जाना जाता है, सुवाष्चंद्र बोस को, नेता जी की नाम से जाना जाता है, और जवालार नेरु को, चाचा की नाम से जाना जाता है, यह आपको पता होना जाता है, next है तो जो फेमस मोन्यूमेंट है हवा महल, वो किस सिटी में लोकेटेट है, तो किस सिटी में है, ओप्सन से जैपूर, तो राइट आंसर क्या होगा, इसका जैपूर ही होगा, फर्स्ट ओप्सन इसका राइट आंसर होगा, जैपूर में है हवा महल लोकेटेट, कहां पे इंडियन वुमेंट टू विन आ पैरा ओलंपिक गॉल्ड मेडल तो अबने लेकरा ने जीता था नेक्स्ट एज इंडियन इपीक महा भारता वस रिटन बाई विच सेज तो कौन से कौन से रिसी ने महा भारत को लिखा था व्यास ने लिखा था वालमिके ने लिखा था तुलसी दास जी ने लिखा था या काली दास ने लिखा था तो महाँ भारत किसके द्वारा लिखी गी थी? राइट आंसर है वेद व्यास द्वारा लिखी गी थी तो option number first इसका राइट आंसर हो जाएगा Next question है The famous hill station Simla is the capital of which Indian state तो Simla कौन से राज्या की राजदानी है और hill station भी है यह तो हिमाचल की है, उत्राखंड की है, जम्मू कस्मीर की है या फिर सिक्किम की है तो जो Simla hill station है किस state की capital है? हिमाचल प्रदेश की capital है तो option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा Next question है Which Indian state is famous for the dance form called BU तो BU dance के लिए कौन सा state? कौन सा भारत्या राज्या famous है तो आसाम है, मनिपूर है, मेगाल है या फिर मिजोरम है तो पता ही होगा आपको BU जो डांस है वो कहां से बिलॉंग करता है आसाम राज्या से बिलॉंग करता है Next question Who is the founder of the social networking site facebook तो समाजिक संचाल site facebook के संस्तापक कौन है तो कौन है? मार्क जुकरवर Bill Gates, Jeff Bezos या फिर Jack Dorsey तो कौन होगा? राइट आंसर है इसका मार्क जुकरवर फेस्बुक के founder तो अब ये भी आपको पता होना चाहिए facebook का नाम आप change हो गया है उसको meta के नाम से जाना जाता है तो ये भी पूछ सकता है facebook का नया नाम क्या है तो आपको पता होना चाहिए तो meta का meta होगा? या फिर ये पूछ सकता है कि meta के founder कौन है तो confused नहीं हो ना facebook और meta एक ही है नाम change हो गया है next जो ये Bill Gates है Microsoft के founder है Microsoft के founder है Bill Gates Jack Dorsey है Twitter के founder थे इन्होंने फिर Twitter अब बेस दिया था Twitter के founder थे Jack Dorsey which planet is known as the morning star और evening star तो सुबह का तारा और सांच का तारा की रूप में मसूर कौन सा गर है तो कौन सा है? सुक्र गर है option number A इसका right answer हो जाएगा next question है the term Gurkhaz is associated with which country's army तो गोरखाली सब्द किस देश की सेना से संबंदित है तो किस देश की सेना से संबंदित है गोरखाली नैपाल भारत भूटान या फिर सिल्लंका तो किस से संबंदित है right answer है option number first नैपाल से next है the largest delta in the world is formed by which river तो दुनिया का सबसे बड़ा delta कोन सी नदी द्वारा बनाया जाता है तो कौन सी नदी द्वारा बनाया जाता है Amazon नदी द्वारा गंगा नदी द्वारा नील नदी द्वारा या फिर Yangtasi river तो किस के द्वारा बनाया जाता है गंगा के द्वारा बनाया जाएगा तो क्या गंगा और ब्रहम पुत्र मिलके बनाती है कौन से बनाती है गंगा और ब्रह्म पुत्र मिलके बनाती है जिसको जो सुंदर्वन डेल्टा है जो सुंदर्वन नजी डेल्टा है वो ब्रह्म पुत्र और गंगा मिलके बनाती है तो यहां पे ब्रह्म पुत्र नहीं है तो इसलिए राइट आंसर इसका गंगा हो जाएगा option number B इसका right answer हो जाएगा next है which city is known as the pink city of India तो भारत के गुलावी सहर के रूप में मसूर कौन सा सहर है तो कौन से सहर को गुलावी सहर कहा जाता है जैपूर को, उदैपूर को, जोदपूर को और बिकानेर को तो यह आपको पता है, सभी city जो है, यह राजिस्तान से बिलोंग करती है तो कौन से city को, pink city कहा जाता है, जैपूर को कहा जाता है next है, the battle of Plassey was found in which year तो Plassey की लड़ाई किस वर्स में लड़ी गई थी तो कौन से वर्स में लड़ी गई थी, 1757 option number is, इसका right answer हो जाएगा तो Plassey की जो लड़ाई है, वो 1757 इस्वी में लड़ी गई थी next question है, the city of Makkah is located in which country तो Makkah सहर किस देश में इस्थीत है तो कौन से देश में है, साओधी अरब में है, टर्की में है, इरान में है या फिर मिस्र यानि एजिप्ट में है तो जो Makkah है, वो का है, साओधी अरब में इस्थीत है next up, which Indian city is known as the city of lakes तो सरोवरों, जीलों का सहर या सरोवरों का सहर की नाम से मसूर भारते सहर कौन सा है, तो कौन सा है, उदैपूर है, जैपूर है, भोंपाल है या फिर जोदपूर है, तो इन में से कौन से city को, city of lake कहा जाता है तो right answer हो जाएगा, उदैपूर, ये राजिस्तान में स्थीत है उदैपूर, city of lake के नाम से जाना जाता है next question है, the famous Ajanta cave are located in which Indian state तो परसित अजनता गुफाएं भारतिया राज्य के किस राज्य में स्थीत है, तो आपको उपर करा चुके है, महाराष्टर राज्य में स्थीत है next question है, sorry, who was the first Indian to win an individual Olympic gold medal तो individual Olympic gold medal किसने जीता था, तो अभिनव बिंदरा ने जीता था उपर जो question था, उसमें woman में पूचा गया था, कौन सी first woman है, जिसने woman में individual medal जीता था, Olympic में तो उसमें क्या जाएगा, PV सिंदो आजाएगा, अगर कोई भी वो नहीं दे रहागा, male, female कुछ नहीं दे रहागा, तो सबसे पहले किसने जीता है, अभिनव बिंदरा ने जीता है, इंडिया के लिए नेक्स्ट है, दक काजी रंगा नेशनल पार्क is located in which Indian state, तो काजी रंगा राष्ट उद्ध्यान भारत यह राज्या के किसमें इस्तित है, तो किसमें आसाम में, उतराखंड में, मध्यप्रदेश में या पिर भिहार में, तो काजी रंगा नेशनल पार कहां पर है, आसाम र Biden, Donald Trump, Kamala Harris, या फिर Barack Obama, तो 2023 है, तो अभी कौन है, current राष्टपती, President, Joe Biden है, option number है, इसका right answer हो जाएगा, Next up, which is the largest organ in the woman body, तो मानव सरीर में सबसे बड़ा अंग कौन सा है, skin, liver, heart, या फिर brain, तो कौन सा होगा, skin है, मानव सरीर का सबसे बड़ा अंग, Next, who was the first woman chief minister of India, तो भारत की पहली महला मुख्यमंत्री कौन थी, तो कौन थी, सुचिता किरपलानी, इंदरा गांदी, वसंदरा राजे, या फिर ममता वेनर जी, तो कौन थी, सुचिता किरपलानी थी, first woman chief minister of India, तो किसी भी इंडियन स्टेट की जो first woman chief minister थी, वो थी सुचिता क किरपलानी, इंदरा गांदी थी, first prime minister, lady prime minister, तो यह आपको पता होना चाहिए, next है, which is the largest gland in the human body, तो मानव सरीर में सबसा बड़ा ग्रंती कौन सी है, तो कौन सी है, लीवर है, pancreas है, thyroid gland है, या फिर pituitary gland है, तो कौन सी है मानव सरीर की सबसे बड़ी ग्रंती, लीवर है, तो अगर ग्रंती के बारे में पुछेगा, तो लीवर आएगा, और अगर अंग के बारे में पुछेगा, वहाँ पे तोचा option में होगी, तो आपको इसकीन पे टिक करना है, तो यह ग्रंती कौन सी होती है, सबसे बड़ी लीवर ही होती है, next, what is the currency of Brazil, तो Brazil की मुद्रा क्या है, रियल, पैसो, यूरो या फिर रुपए, तो क्या होती है, ब्राजिल की मुद्रा, तो राइट आंसर है, इसका option number first, रियल है, ब्राजिल की currency का नाम, जापान की currency पुछता है, तो जापान की currency ये, next है, in which sport is lakchas and is prominent player, तो कौन से खेल में lakchas and प्रमुक खिलाडी है, तो कौ आपके एक्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं, next है, लakchas दीप में कुल कितने दूइप है, तो how many total Iceland in Lakchas दीप, तो कितने Iceland है, लakchas दीप में, 12, 24, 36 या फिर 48, तो कितने 36 Iceland है, option number C का right answer हो जाएगा, next है, अमरनाथ गुफा मंदीर भारत के किस राज्य में इस्तीत है, तो which Indian state belong to Amarnath Cave Temple, तो किस में है, जम्मू एंड कस्मीर में, तो first option इसका right answer हो जाएगा, तो ये थी आज की वीडियो, I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को like करें, share करें, और चैनल को subscribe करें, आज के लिए इतना ही, और अगर आपने previous classes नहीं देखी, तो वो जरूर चैनल पर जाके चकाउट करें, धन्यवाद चैन,